हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का नए वीडियो में स्वागत है। मैं Saourav Kumar आज आपको एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि हमारी गाड़ी का जो battery discharge problem है, ठीक है। बहुत सारी गाड़ियों में ऐसा प्रॉब्लम आता है कि बैटरी जो है वो धीरे धीरे करके डिस्चार्ज हो जाती है जब हम गाड़ी को चार से पाँच दिन या फिर एक महीने, डेढ़ महीने के लिए गाड़ी को खड़ा छोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो ये जो प्रॉब्लम है ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम होता है, इसको आसानी से हर कोई नहीं समझ पाता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इतने अच्छे तरीके से बताने वाला हूँ कि आप जो ये जो battery discharge का प्रॉब्लम है आप इसको अच्छे तरीके से पकड़ पाएंगे कि कहाँ से ये battery discharge का प्रॉब्लम है और आप इसको पूरा सही भी कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद में। बैटरी हम लगा के छोड़ देते हैं तो क्या होता है, कुछ गाड़ी का जो अंदर में कुछ कुछ ऐसा डिवाइस लगा हुआ होता है जो कि हल्का हल्का करंट आपका लेते रहता है। जैसे आपका गाड़ी का जो क्लॉक हो गया, जो आपका म्यूजिक सिस्टम हो गया, और जो आपका गाड़ी का इमोबिलाइज़र हो गया, आपका फिर सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम हो गया, ये कंटिन्यूअस चालू रहता है चौबीस घंटा। तो ये हल, हल्का हल्का जो करंट होता है उसको हमेशा बैटरी से लेते ही रहता है। तो उन्हीं सब के वजह से भी ये battery discharge का प्रॉब्लम आता है। या फिर अगर आपकी गाड़ी में कहीं से इलेक्ट्रिकल शॉर्ट है, मतलब क्या होता है, कोई वायरिंग कहीं से शॉर्ट हो गया है तो भी जो बैटरी है वो डिस्चार्ज होते रहेगा कंटिन्यूअस। तो उसको आप किस तरीके से चेक करने वाला हूँ आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगा कि आप जब भी नया बैटरी खरीदने जाएँ तो उस समय आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। उसमें आपको दो से तीन पॉइंट बताऊंगा जो कि आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये जो हम टेस्टिंग करने वाले हैं इसके लिए हमें एक बेसिक मल्टीमीटर का ज़रूरत पड़ेगा। तो आप कोई भी मल्टीमीटर का यूज़ करके ये जो पूरा टेस्टिंग है आप उसको कर सकते हैं। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी मैं लिंक डाल दे रहा हूँ दो तीन मल्टीमीटर का, तो आप वहाँ से जाके उसको परचेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो टेस्टिंग करने के लिए हमें सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने ये जो मल्टीमीटर का रेड वाला वायर है इसको यहाँ पे वोल्टेज और ओम्स पे, पे सेट किया हुआ है, ठीक है। और ये ब्लैक वाला जो वायर है इसको मैंने कॉमन पे सेट किया हुआ है। तो सबसे पहले हम अभी गाड़ी का जो बैटरी है इसका वोल्टेज हम चेक करेंगे। और ये जो ये जो टेस्टिंग करने से पहले आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपकी गाड़ी का जो बैटरी है वो चार्ज हो, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि फुल चार्ज हो, लेकिन चार्ज होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरा अगर फुल डिस्चार्ज हो गया तो अब आप इसको टेस्टिंग नहीं कर पाएंगे। तो आप सबसे पहले अगर battery discharge है तो आप उसको फुल चार्ज करवा लीजिए, उसके बाद इसको टेस्टिंग को आपको करना है, ठीक है। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम ये जो मल्टीमीटर है इसको हम डीसी ट्वेंटी वोल्ट पे सेट करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं डीसी ट्वेंटी वोल्ट पे सेट करेंगे। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे डीसी ट्वेंटी वोल्ट पे सेट कर दिया है मैंने अभी मल्टीमीटर को। तो फ्रेंड्स, अब हम ये जो रेड वाला लीड है इसको प्लस पे लगाएंगे और ये जो ब्लैक वाला लीड है इसको माइनस पे लगाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे कितना वोल्टेज दिखा रहा है। तो यहाँ पे जो नॉर्मल वोल्टेज है वो आपका ट्वेल्व पॉइंट टू से ऊपर दिखाना चाहिए। तो आप देख सकते हैं अभी ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव दिखा रहा है और जो अच्छी बैटरी रहती है उसका हमेशा वोल्टेज ट्वेल्व पॉइंट वन फाइव से ऊपर रहेगा, ठीक है ना। अगर वो ट्वेल्व पॉइंट में ना क्या है, देखिए ट्वेल्व पॉइंट वन फाइव से अगर डाउन दिखा रहा है तो आप समझिए बैटरी हल्की सी डिस्चार्ज है।
और अगर 12 वोल्ट के नीचे दिखा रहा है तो आपको बैटरी को एक बार चार्ज करवा लेना है, उसके बाद ये टेस्ट कराना है। तो आप देख सकते हैं अभी 12.25 दिखा रहा है, मतलब हमारी गाड़ी का बैटरी परफेक्ट है। अब हम ये जो बैटरी जो डिस्चार्ज होने का प्रॉब्लम इसको हम चेक करने के लिए आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स, वोल्टेज चेक करने के बाद में हमें ये जो ब्लैक वाला जो वायर है बैटरी का, इसको हमें निकाल लेना है। उसके बाद हमें जो मल्टीमीटर का जो ये जो रेड वाला वायर है इसको हमें निकाल के यहाँ 20 एम्पियर पे लगाना है। यहाँ पे हमें इसको यहाँ पे लगाना है। और एक बात आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये आपका, यहाँ पे आपका ये डी सी ट्वेंटी एम्पियर है ना, तो इसको हम मल्टीमीटर को यहाँ पे सेट कर देंगे डी सी ट्वेंटी एम्पियर पे। और अब आपको क्या करना है कि आपका ये जो रेड वाला वायर है इसको बैटरी का ये जो माइनस वाला टर्मिनल है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये माइनस वाला टर्मिनल आपको यहाँ पे लगाना है और आपका ये जो ब्लैक वाला लीड है आपको इस वाले वायर पे लगाना है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ देखेंगे कि कितना करंट आपको यहाँ पे दिखा रहा है। आप अभी गाड़ी आपको ये जो भी टेस्ट करना है गाड़ी बंद करके करना है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक वायर अभी फंसा दिया था ताकि मैं यहाँ पे ये जो मल्टीमीटर का टर्मिनल है इसको यहाँ पे लॉक कर सकूँ, और इसको अभी मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी वोल्टेज पॉइंट थ्री जीरो है ना, point two nine, point three zero, मतलब इतना एम्पियर ये करंट अभी यहाँ से ड्रॉ कर रहा है, मतलब हमारी गाड़ी का जो बैटरी है वो डिस्चार्ज होगा कंटिन्यूअस। और आपको अब इसके बाद क्या चेक करना है, इसके बाद आपको अपनी गाड़ी का जो जितना फ्यूज़ लगा हुआ है ना, सारा का सारा फ्यूज़ एक एक करके निकालना है और यहाँ पे देखना है कि ये जो वोल्टेज है ये जीरो हो जाएगा। जब ये वोल्टेज जीरो हो जाएगा तो आपको समझ लेना है कि वही फ्यूज़ है जो जिस भी डिवाइस का लगा हुआ है वो उसकी वायरिंग में प्रॉब्लम है। मैं आपको भी पूरा करके दिखाता हूँ। तो मैंने सब कुछ चेक कर लिया है, अंदर का फ्यूज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो फ्यूज़ का प्रॉब्लम आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये येलो वाले जो फ्यूज़ लगे हुए हैं और यहाँ पे एक ब्लैक वाला फ्यूज़ लगा हुआ है। तो यहाँ मैं अभी एक एक करके सारा फ्यूज़ निकालूंगा और आप यहाँ, यहाँ पे देखिएगा कि कौन सा फ्यूज़ निकालने के बाद में ये जो पूरा जो रीडिंग है ये पूरा जीरो हो जाता है। अभी आप देख सकते हैं जीरो पॉइंट जीरो सेवन दिखा रहा है, है ना। तो ये क्या होता है कि अभी गाड़ी में कुछ सामान चल रहा है, कुछ सामान नहीं चल रहा है, जैसे क्लॉक हो गया, ये सब सब कुछ, तो उसके अकॉर्डिंग ये वोल्ट जो करंट है ये बढ़ता रहता है, घटता रहता है, ठीक है ना। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं point zero point zero seven दिखा रहा है। तो इतना करंट में अगर हम गाड़ी को पंद्रह दिन के लिए अगर छोड़ देंगे तो गाड़ी का जो बैटरी है वो पूरा डिस्चार्ज हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं एक एक करके फ्यूज़ निकालता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं अभी भी उतना ही दिखा रहा है, देख सकते हैं अभी भी उतना ही दिखा रहा है ये वाला फ्यूज़ निकालने के बाद में भी। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे पूरा जीरो हो गया है ना, ये फ्यूज़ निकालने के बाद में पूरा जीरो हो गया। देखिए इसको फिर लगा दूंगा तो फिर से करंट बढ़ गया, देख सकते हैं। देखिए इसको मैंने निकाला, पूरा जीरो हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको ये क्या चेक करना है। सब कुछ मैं निकाल लेता हूँ टर्मिनल।
तो फ्रेंड्स ये जो आपका फ़्यूज़ है, यहाँ पे आपका डब्बे के अंदर में लिखा हुआ था वो प्लास्टिक निकल गया है। बाकी मुझे मालूम है कि ये फ़्यूज़ कौन सा है, ठीक है ना। हो सकता है आपका ये वाले फ़्यूज़ से प्रॉब्लम ना हो, हो सकता है यहाँ जो आपका इंजन में और कहीं कहीं फ़्यूज़ लगा हुआ है उसमें से कोई फ़्यूज़ का प्रॉब्लम हो, या फिर हो सकता है गाड़ी के अंदर जो मेन फ़्यूज़ बॉक्स है वहाँ का कोई फ़्यूज़ से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको क्या करना है, तो फ्रेंड्स ये जो फ़्यूज़ है, ये फ़्यूज़ मेरी गाड़ी में ये आपका जो सेंट्रल लॉकिंग है, अंदर का क्लॉक है और जो अंदर का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसको ये पूरा करंट सप्लाई करता है। अगर ये फ़्यूज़ हम निकाल देंगे तो गाड़ी का अंदर का जो क्लॉक है और जो सेंट्रल लॉकिंग है वो सही से काम नहीं करेगा। बाकी आपका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसमें हो सकता है कि आपका रीडिंग प्रॉपर दे नहीं दे, गाड़ियों पे डिपेंड करता है कि कौन सा फ़्यूज़ का क्या काम है और वो कौन सा फ़्यूज़ मतलब कौन से डिवाइस को प्रोटेक्ट करने के लिए करता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हो सकता है कि आपको अंदर का जो फ़्यूज़ है उसमें से आपको निकाल के चेक करना पड़े। तो जो भी आप जिस भी फ़्यूज़ को निकालने के बाद में ये जो वोल्टेज, ये जो करंट का जो रेटिंग है ये जी जब जीरो हो जाएगा तो आपको समझ लेना है कि वही फ़्यूज़ है और वही जो फ़्यूज़ जिस भी डिवाइस का लगा हुआ उसका वायरिंग में प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आपको उसका वायरिंग और रिले चेक करना है, आपको कंफर्म वही वायरिंग और रिले में प्रॉब्लम होगा। तो फ्रेंड्स ये जो फ़्यूज़ है ये मेरी गाड़ी में सेंट्रल लॉकिंग को कंट्रोल करता है और जितनी गाड़ियाँ हैं जि-, जिसमें सेंट्रल लॉकिंग लगा हुआ है उसमें हल्का हल्का करंट तो आपका खींचता ही रहता है, तो जिसकी वजह से गाड़ी का बैटरी डिस्चार्ज होगा ही होगा अगर सेंट्रल लॉकिंग लगा हुआ है। तो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप गाड़ी को पाँच से छः दिन के लिए खड़ा करने वाले हैं तो गाड़ी का जो बैटरी है उसका जो ये जो माइनस वाला टर्मिनल है इसको आप निकाल के छोड़ दीजिए, ठीक है। और जब भी आप गाड़ी को दोबारा चालू करें फिर इसको आप लगा दीजिए। आपको माइनस वाला ही खोलना है, प्लस वाला नहीं खोलना है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको बताता हूँ कि आप जब भी नया बैटरी खरीदने जाए तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। आप जब भी नया बैटरी खरीदने के लिए जाए अपनी गाड़ी के लिए तो आपको सबसे पहले बैटरी खरीदने से पहले उसका ये जो वोल्टेज टर्मिनल है, जो टर्मिनल का वोल्टेज है उसको आपको चेक कर लेना है कि वो कहीं तेरह वोल्ट से ऊपर नहीं दिखा रहा, ठीक है ना। कोई कोई बैटरी ऐसा होता है जिसमें जो सेल होता है, सेल का पावर ज़्यादा होता है, तो क्या होता है बैटरी ऐसे नॉर्मल आपका 12.5 वोल्ट होना चाहिए, वो बेस्ट बैटरी रहती है। लेकिन कोई कोई बैटरी ऐसा होता है जिसमें ये जो टर्मिनल वोल्टेज वो आपको 13 वोल्ट से ऊपर चला जाता है, तो वैसी बैटरी आपको अपनी गाड़ी में कभी भी इंस्टॉल नहीं करना है, ठीक है। और मैंने कुछ कुछ देखा हुआ था, हमारे एक सब्सक्राइबर ने मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट किया हुआ था, तो उनकी गाड़ी का जो बैटरी उन्होंने डाला था वो एमरॉन ब्रांड का डाला हुआ था और उसमें ये जो टर्मिनल वोल्टेज था ये उनका 13.5 वोल्ट था। तो वैसे तो उनकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन आपको वैसी बैटरी नहीं लगानी है। और दूसरी बात, आप जब भी नया बैटरी खरीदने के लिए जाएँ तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ये देखना है कि यहाँ पे आपको ये जो चार्जिंग इंडिकेटर है उसमें अवेलेबल है कि नहीं है। अब मैं आपको बता दूँ इसका क्या फ़ायदा है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका क्या बेनिफिट है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, अभी आपको अंदर पे ग्रीन कलर का रिंग दिख रहा होगा, आप देख सकते हैं, ये देखिए आपको अंदर में पूरा ग्रीन कलर का यहाँ दिख रहा है ना।
तो मतलब अभी ये गाड़ी का जो बैटरी है पूरा फुल चार्ज है और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि ग्रीन मतलब बैटरी परफेक्ट है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जब ये वाइट कलर का हो जाएगा मतलब ये जो रिंग है यहाँ पे आपको अभी ग्रीन कलर का दिख रहा है, और जब ये वाइट कलर का आपको दिखेगा तो आप समझिए कि आपको बैटरी चार्ज करवानी है। और जब यहाँ पे रेड कलर का दिखने लगेगा तो आपको समझ लेना है कि आपकी बैटरी ख़राब हो गई है, या फिर आपको गाड़ी में जो बैटरी है उसमें आपको डिस्टिल वाटर ऐड करना है, या फिर आपको बैटरी ही रिप्लेस करनी पड़ेगी। ये ऐसा भी होता है कि अगर कोई सेल डैमेज हो जाए तो भी ये रेड कलर का हो जाता है। तो फ्रेंड्स यही दोनों चीज़ आपको चेक करना है जब भी आप नया बैटरी ख़रीदने के लिए जाएँ, उसके बाद ही आपको नया बैटरी अपनी गाड़ी में डालना है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए। कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो चलिए, thank you once again for watching my video. जय हिंद, जय भारत।